राजधानी राइपूर में शनिवार को इलेक्ट्रिक वाहन रोडशो जागरुकता अभियान की शुरुआत हुई मुखिमती विश्णिदेव साई भी इस कायकरम में शामिल हुए उन्होंने इलेक्ट्रिक वाहन रोडशो को हरी जंडी दिखाई ये रोडशो सीएम हाउस से उर्जा पार्क तक हुआ कायकरम के दोरान सीएम साई ने अपनी सब्बोधन में कहा कि वायू मंडल प्रदूशित हो रहा है प्येम मोधी इसको लेकर चिन्तित हैं पर्यावरन संडक्षन की दिखाई में प्येम मोधी लगतार प्रयास कर रहे हैं ऐसे में इवी वाहनों का रोडशो काफी कारगार है उन्होंने ये भी कहा कि पर्यावरन संडक्षन के लिए हम सब को मिल कर काम करना होगा आप सबको मालूम है कि आज वायू मंडल कितना दूसीत हो रहा है और इसे समय में हमारे देश के सुष्य प्रधान मंत्री बहुत चिंता करते हैं और इसलिए वो सवर उर्जा और ये इलेक्ट्रिक वहिकल इस समय ज़्यादा ध्यान देते हैं और आज आपनों का अच्छा पर्यास है इलेक्ट्रिकल वहिकल रेली निकाल कर लोगों में एक जागरुपता लाने का जो पर्यास है मैं आप लोगों को बहुत दोर धन्वा देता हूं साधुआज देता हूं चुकि धूप भी है और काफी देरी से आप सब लोग हमको पता नहीं था कि आप लोग यहाँ पर रहें अभी पता चला है तो जस आप लोगों के बीच में हम आये हैं आप लोगों को तकलीफ हुए इसका मुझे खेद है और यह जो रेली आप लोगों निकाल रहे हैं हाविरनेस के लिए यह शफल हो मैं आप सब लोगों को बहुत बहुत बढ़ाई सुपकामना देते हूं अप निबास समाप करता हूं धन्माद